Good morning students, I hope आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। जैसा कि हम चैप्टर इलेवन पढ़ रहे थे बच्चों, My home मीन्स मेरा घर, जिसमें हमने कच्चा different types of of homes के बारे में स्टडी कर लिया था। इसमें हमने जाना कच्चा हाउस के बारे में, है ना, कि जो कच्चा हाउस होते हैं वे मतलब क्या क्या से बने होते हैं, ठीक है। आज हम आगे पढ़ेंगे पक्का हाउस, ठीक है। H A V E have Y O U U E V E R ever S double E N seen A K U C S C H A कच्चा H O U S E house I F if Y E S yes W H E R E where, ठीक है। तो देखिए बच्चों, हमने पिछले वीडियो में कच्चा हाउस के बारे में स्टडी किया था, ठीक है। तो उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया है, have you ever seen a कच्चा हाउस, if yes where. क्या आपने कच्चा हाउस मतलब कच्चा घर देखा है जो मिट्टी से मतलब रूप से घास फूस के छज्जे से बना होता है? If yes, यदि देखा है तो वेयर मतलब कहाँ देखा है, उसको आपको यहाँ मेंशन करना है, ठीक है। चलिए तो आगे स्टडी करते हैं। I N in C I T I E S cities A N D and T W sorry T O W N S towns W E V S double E C P U double C A pucca H O U S E S houses P U double C A pucca H O U S E S houses A R R M A D E made O F of B R I C K S bricks I R O N iron A R O D S roads C E M E N T cement A N D and C O N C R E T E concrete T H E Y they A R E R S T R O N G strong. In cities and towns we see pakka house. Pakka house are made of bricks, iron rod, cement and concrete. They are strong. तो देखिए सिटी मीन्स होता है शहर, ठीक है, टाउन मीन्स नगर, कस्बा, पक्का हाउस मतलब पक्का घर, ब्रिक्स मीन्स होता है ईंट, आयरन रोड्स मतलब लोहे का सरिया, सीमेंट मतलब सीमेंट, कंक्रीट मतलब होता है कंक्रीट एंड स्ट्रॉन्ग मीन्स मजबूत। तो आपने कस्बों में, शहरों में, है ना, नगरों में पक्का घर देखा होगा, ठीक है। जो ये पक्का घर होता है, पक्का हाउस होता है, वह किन किन चीज़ों से बना होता है? उसमें वृक्ष मतलब ईंटों की आवश्यकता होती है, लोहे का जो सरिया होता है उनकी आवश्यकता होती है, सीमेंट, कंक्रीट, ये सब चीज़ों से जो पक्का हाउस होता है वो बनता है। और ये they are strong, और ये क्या होते हैं, बहुत ही मजबूत होते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पिक्चर भी दिखाया गया है।
पक्का का, है ना, पक्का हाउस का। अब पढ़ते हैं R double O M S rooms, I N in A H O U S E house, rooms in a house, ठीक है। देखिए rooms in a house means, rooms मतलब कमरा, हाउस मतलब घर। तो घर में जो कमरे होते हैं, है ना, उसके बारे में हम लोग अभी स्टडी करेंगे। चलिए देखते हैं। W E V D O do N O T not, K double E P keep, A all all, T H E the, T H I N G S things, O F of, O U R our, U S E use, A T at, O N E one, P L A C E place. We do not keep all the things of our use at one place. One place that means एक स्थान पर, वी मतलब हम, ठीक है। तो यहाँ आ, बोला जा रहा है कि हम अपनी यूज़ जो उपयोगी चीज़ होती हैं, ठीक है, आ, हमारे लिए जो उपयोग की वस्तुएं होती हैं उसको हम एक जगह पर नहीं रख सकते हैं। Clear. T O two D O do D I double F E R E N T different, A C T I V I T I E S activities, L I K E like, C double O K I N G cooking, S L double E P I N G sleeping, E T C. To do different activities like cooking, sleeping, E T C. ठीक है, डिफरेंट मीन्स अलग अलग, एक्टिविटीज़ मतलब गतिविधि जो होती है, क्रियाविधि, एंड कुकिंग, स्लीपिंग। कुकिंग मतलब खाना बनाना, स्लीपिंग मतलब सोना। तो अलग अलग काम होते हैं, है ना, अलग अलग एक्टिविटीज़ होती है, जैसे खाना बनाना, स्लीपिंग मतलब सोना। तो हम सभी चीज़ तो एक ही कमरों में नहीं कर सकते, है ना। A N D and, K double E P keep, O U R our, N E C E double S A R Y necessary, T H I N G S things, T H E R E there, A R A R E R M A N Y many, R double O M S rooms, I N in O U R our, H O U S house. And keep our necessary things, there are many rooms in our house. Necessary मतलब आवश्यक, तो और भी कई अन्य आवश्यक वस्तुएं होती हैं, है ना, चीज़ें होती हैं, और उसके लिए हमारे घरों में क्या होते हैं, अलग-अलग कमरे होते हैं, है ना। मेनी मतलब मेनी रूम्स मतलब कई कमरे होते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। L double O K look, A T at, T H E the, P I C T U R E S picture, A N D and, S double E C W H E T H E R weather, Y O U R your, H O U S E house, H A S has, T H E S these, R double O M S rooms. Look at the picture and see whether your house has These rooms. देखिए लुक एट द पिक्चर, मतलब यहाँ कुछ पिक्चर दिए गए हैं, उसका आपको क्या करना है, देखना है, ठीक है। एंड सी वेदर, और देखें कि क्या आपके घर में ये कमरे हैं। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सा कमरा दिया गया है, ठीक है। B A double sorry B A T H R double O M bathroom, B E D R double O M bedroom, S T U D Y study R double O M room study room, D R A W I N G drawing R double O M room drawing room, and K I T C H E N kitchen, bathroom, bedroom, study room, drawing room and kitchen, ठीक है। बाथरूम जहाँ हम नहाते हैं, बेडरूम जहाँ हम स्लीपिंग करते हैं, स्टडी रूम जहाँ हम स्टडी करते हैं, ड्राइंग रूम जहाँ हम अन्य अदर एक्टिविटीज़ करते हैं, एंड किचन जहाँ हम कुकिंग मतलब खाना बनाते हैं, ठीक है। तो आपके घर में ये सब कमरे हैं क्या, ये क्वेश्चन किया गया था, ठीक है। W H A T what, Y O U U D O do, I N in, A double L all, T S T H E S E these, D I double F E R E N T different, R double O M S rooms. What you do in all this different room. देखिए यहाँ पर भी बोला गया है क्या ये अलग अलग कमरे आपके हाउस मतलब आपके घर में हैं। D O do, Y O U you, C A double L call, T H E M them, B Y by, T H E the, S A M E same, N A M E S names, O R और, D I double F E R E N T different, O N E S ones. Do you call them by the same names और डिफरेंट। देखिए यहाँ पर बोला गया है जैसे यहाँ bathroom, bedroom, study room, drawing room and kitchen, ठीक है। तो आप भी अपने जो रूम है उनको इन्हीं नेम से बुलाते हैं या कुछ अलग कहते हैं, ठीक है। I F E T H E Y they, A R E R, D I double F E R E N T different, T E double L tell, T H E the, C L A double S class, A B O U T about, T H E the, D I double F E R E N T different, N A M E S names, O F of, T H E the, R double O M S rooms. If they are different tell the class about the different names of the rooms. देखिए यदि आप अलग-अलग नाम से पुकार, मतलब अपने कमरों को अलग-अलग नाम से बुलाते हैं तो आ, किस नाम से आ, मतलब उन कमरों को बोलते हैं, है ना, मतलब उन कमरों को क्या कहते हैं आप अपने क्लास में क्या करना है उसके बारे में आपको चर्चा करना है और बताना है कि जैसे बेडरूम कहते हैं, ठीक है, तो आप उस कमरे को अलग नेम से बोलते होंगे, है ना, और बाथरूम को अलग नेम बोलते होंगे, स्टडी रूम को अलग रूम बोलते होंगे। तो इसको आपको क्लास में अपने क्लासमेट से, क्लास जितने भी आपके क्लासमेट हैं उनसे आपको चर्चा करना है, ठीक है। T A K E take, A L double O K look, A T at, Y O U R your, C L A double S class, R double O M room. Take a look at your classroom, ठीक है, आप अपने क्लासरूम को देखिए। C L O S E close, Y O U R your, E Y E S eyes close, your eyes close मतलब बंद, आइज मतलब आंखें, आप अपनी आंखों को बंद कीजिए। T R Y try, T O two, R E M E M B E R remember, H O W how, M A N Y many, D O double D double O R S doors, I N D and W I N D O W S windows, I T it H A S has. Try to remember how many doors and windows it has. I S is, T H I S this, E A S Y easy, N O W now, T H I N K think, H A R D hard, A N D and, W R I T E write, I N E Y O U R your, N O T E B double O K book. Write in your notebook, ठीक है। Take a look at your classroom, अपने क्लासरूम को देखिए। क्लोज your eyes, अपनी आंखें बंद कीजिए। Try to remember how many doors and a windows. देखिए रिमेंबर मतलब याद करना, डोर्स मतलब दरवाज़ा, विंडोज मतलब खिड़की। आपको रिमेंबर याद करना है कि आपके हाउस में कितने दरवाजे एंड खिड़कियां हैं। इन दी is this easy, यह सरल है, ठीक है, इजी मतलब सरल। Now think hard and write in your note copy. यह हार्ड मतलब कठिन नहीं है, इसको क्या करना है, आप, आप, आपको अपने नोटबुक में, कॉपी में नोट करना है, ठीक है। चलिए फर्स्ट है देखिए, S W O how, M A N Y many, D double O R S doors, D O E S do does, Y O U R your, H O M E home, H A V E have. How many doors does your home have. Doors means दरवाजे, ठीक है। तो आपके होम में मतलब आपके घर में कितने डोर्स हैं, मतलब दरवाजे हैं, उसको आपको लिखना है। S H O W how, M A N Y many, W I N D O W S windows, A R E T H E R E there, I N in, Y O U R your, R double O M room. How many windows are there in your room. और आपके रूम में कितनी खिड़कियां हैं, विंडो मतलब खिड़कियां, ठीक है, आपके रूम में कितनी खिड़कियां हैं उसको आपको नोट करना है। H O W how, M A N Y many, R double O M S rooms, A R E T H E R E there, I N in, Y O U R your, H O U S E house. How many rooms are there in your house. और आपके घर में, हाउस है ना, और आपके घर में कितने रूम्स हैं, टोटल कितने कमरे हैं, उसको आपको नोट करना है, ठीक है। G O जू sorry G O go, B A C K back, H O M E home, A N D and, C H E C K check, H O W how, M A N Y many, O F of, Y O U R your, A N S W E R S answers, W E R E were, C O double R E C T correct. Go back home and check how many of your answers were correct, ठीक है। आ, आपने अभी यहाँ जितना क्वेश्चन के आंसर दिए, ठीक है, मतलब आपके घर में कितने दरवाजे हैं, आपके कमरे में कितनी खिड़कियाँ हैं, आपके घर में टोटल कितने रूम हैं, उसका आंसर अपनी कॉपी में नोट करना है एंड गो बैक होम, अपने घर जाके अपने आंसर को चेक करना है कि वह राइट है या नहीं, ठीक है। तो ये था हमारा रूम्स इन ए हाउस, मतलब हमारे हाउस में कितने कमरे होते हैं उसके बारे में हमने स्टडी किया। आशा करती हूँ हमने जितना पढ़ा आप लोगों को समझ में आया होगा। आप लोगों का एस डब्ल्यू कि आप लोगों को भी इस चैप्टर को एक एक स्पेलिंग करके रीड करना है, कॉपी में नोट करना है एंड ग्रुप में सेंड करना है, ठीक है। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट डे हम नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं। Thank you.